हर भारतीय का एक स्वप्न है कि कश्मीरी पंडितों और कश्मीरी मुसलमानों, यानी कि पूरे कश्मीर के साथ जो व्यवहार हुआ है, जिसको मैं दुर्व्यवहार कह सकता हूँ।
नमस्कार, मैं हूँ रोहन शर्मा और आप देख रहे हैं द Bharat News. आज पिछले 30 साल पहले कश्मीरी पंडितों के साथ हुए नरसंहार, हुए अत्याचार पर हम चर्चा करने के लिए यहाँ मौजूद हैं और हमारे साथ राजनीतिक विशेषज्ञ NishantVerma जी मौजूद हैं। तो आज हम उनसे कुछ सवाल करेंगे इस मुद्दे पर। तो सर, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि कश्मीरी पंडितों के साथ जो अत्याचार हुआ था, उन्हें उनके ही घर से बेघर कर दिया गया था, तो आज क्या उन्हें उसका मतलब उनको इंसाफ मिलेगा? सरकार उन्हें इंसाफ दिलाएगी? आप क्या क्या कहना चाहेंगे इस पर?
रोहन जी, हर भारतीय का एक स्वप्न है कि कश्मीरी पंडितों और कश्मीरी मुसलमानों, यानी कि पूरे कश्मीर के साथ जो व्यवहार हुआ है, जिसको मैं दुर्व्यवहार कह सकता हूँ, उसका निष्कर्ष आए, सोल्यूशन आए। जहाँ तक बात है सरकार इस चीज़ को दिलाएगी, मेरे ख्याल से 1990 के बाद से लेकर के अब तक कई सरकारों ने प्रयत्न किया और प्रयत्न जारी था, लेकिन 5 अगस्त 2019 को जो भी अनुच्छेद 370 को लेकर के किया गया, उससे मेरे ख्याल से तो असंतुलन बढ़ा है और मुझे नहीं लगता कि इस सरकार की मंशा है कि वहाँ की प्रॉब्लम सॉल्व हो।
सर, 370 धारा जब वहाँ से हटाया गया सरकार के द्वारा, तो उस समय तो वहाँ विरोध प्रदर्शन हुआ था, पर आज जब वहाँ कश्मीर के लोगों से हम बातचीत करते हैं तो वो कहते हैं कि उन्हें काफ़ी फ़ायदा हो रहा है इस धारा को हटाने से और वहाँ डेवलपमेंट हो रही है, विकास हो रही है। तो इस पर आप क्यों ऐसा कह रहे हैं कि मतलब वहाँ विकास नहीं हो रही है, धारा 370 उसके खिलाफ था, वहाँ के लोगों के खिलाफ था?
रोहन जी, मैं खुले तौर पे कहूँगा कि मैं आपकी बात से सहमत नहीं हूँ। मुझे नहीं पता आपने किन लोगों से बात करी और कौन वो लोग थे जो विकास की बात कर रहे हैं और कौन वो लोग थे जो आ, कह रहे हैं कि वहाँ पे सब सुख शांति हो रही है और नॉर्मलसी आ रही है। मेरे पास भारत सरकार के आंकड़े हैं और वो भी बहुत लेटेस्ट, दो जनवरी दो जनवरी 2020 के आंकड़े। ये एक आरटीआई के रिप्लाई में भारत सरकार यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, गृह मंत्रालय ने जवाब दिया कि अगस्त, 5 अगस्त को याद रखिए, 5 अगस्त 2019 को अनुच्छेद 370 हटाने का फैसला लिया गया और हटाया गया कहा जाता है। तो अगस्त से लेकर के नवंबर तक 1 2 3 4, ये 4 महीनों में 300 से ज़्यादा आतंकवादी हमले हुए कश्मीर वैली के अंदर। ये भारत सरकार के आंकड़े हैं। उसी तरीके से पत्थर मारना यानी स्टोन पेल्टिंग जिसको हम जानते हैं, ये कहा जाता था कि उसके बाद से स्टोन पेल्टिंग हुई ही नहीं, लेकिन अगस्त में 658, सितंबर में 248, अक्टूबर में 203, टोटल इन 4 महीनों में अनुच्छेद 370 हटने के बाद भारत सरकार के आंकड़े कहते हैं 1200 से ज़्यादा बार अगर वहां पे पत्थरबाजी की, आ, की बात दर्ज की गई है, तो कौन सा विकास और कौन सी नॉर्मेलसी? मैं नहीं जानता किससे आपकी बात हुई।
सर, BJP ने अपने मैनिफेस्टो में जिन जिन कार्य करने का, जो जो निर्णय लेने का वादा किया था वो वो कर रही है। 370 धारा हटा दी, राम मंदिर बनवाने का भी बिल पास आ, पास हो चुका है, राम मंदिर भी बनेगा, तीन तलाक भी उसने हटा दिया। तो क्या कश्मीरी पंडितों को इंसाफ दिलाने में BJP की सरकार कामयाब होगी, क्या आपको लगता है?
आपने तीन बातें रखी तो तीनों के जवाब में दूँगा। पहली चीज़, अनुच्छेद 370 हटा नहीं है। जो उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में कहा था कि हम इसको हटा देंगे, वो वो नहीं कर सकते क्योंकि जिस चैप्टर के थ्रू इस संविधान के जो वो लागू किया गया है उसको हटाया नहीं जा सकता, डाइल्यूट किया जा सकता है। और मान के चलिए कि जो संविधान के इस अनुच्छेद 370 के अंदर अमेंडमेंट कहा जाता है वो तो कई बार हुआ है जब से वो लागू हुआ तब से, तो उन्होंने हटाया नहीं है, डाइल्यूट किया है। हाँ, उपरांत इसके उन्होंने राज्य की जगह उसको यूनियन टेरिटरी का दर्जा दिया है जो उससे संबंध नहीं रखता। दूसरी बात, इसलिए पहली बात तो ये कि उन्होंने हटाया नहीं है। दूसरी बात, आपने कहा राम मंदिर, राम मंदिर को लेकर के जो भी फैसला आया वो माननीय सुप्रीम कोर्ट उच्चतम न्यायालय का फैसला आया है। इसमें भारतीय जनता पार्टी का तो एक टके का भी, एक पैसे का भी श्रेय नहीं है। तो उस चीज़ को गलत तरीके से उनको पेश करना, ये मैं कम से कम तो भारत के सामने नहीं करूंगा। इसी तर्ज पे जब तीसरी बात आती है कि विस्थापित मेरे Kashmiri Pandit भाइयों को क्या वो कोई सॉल्यूशन लाएंगे, मुझे नहीं लगता।